नमश्कार दोस्तों स्वाइद आपका मेरे चैनल पर और मेरे चैनल का नाम है वर्षा व्यूतिकेर आज मैं आप लोगे साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही खास टॉपिक जो कि हम महिलाओं के मन में अकसर एक सवाल उटता है कि हम प्रेग्नेंट होने से कैसे बस सकते है तो मुस्से काफी सारी फ्रेंड्स मुसे पूछ रही हैं थी कि आप कैसे अपनी गरभधारन को रोकते हैं बिने किसी इंजेक्शन ये टैबलेट के आप कैसे अपनी गरभधारन को कंट्रोल करते हैं तो प्लीज इस पर एक वीडियो गना दीजे तो आज ही में टोपिक आपको ये भी बताऊंगी कि आप वो गलती ना करें जो गलती मैंने दो रहाई थी वीडियो के एंड में आपको वो गलती भी जरूर बताऊंगी ताकि आप लोगों से वो गलती ना हो इसलिए प्लीज वीडियो के एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आपको इंबॉर्ट वीडियो में आपसे कुछ ऐसे खरेनों नुसके शेयर करने जा रही हूं, जिनकी हल्प से आप अपने घरधारन को रोक सकते हैं, यानि के प्रेगने होने से बच सकते हैं, अगर आप प्रेगने नहीं होना चाहते हैं, तो फिलाल कुछ टाइम के लिए आप इन नुसको को आप से एक या दो बार ले सकते हैं, इसे ज्यादा नहीं है, इसके इलावा गरभधारन रोकने के और भी बहुत जदा आपको ऑप्शन से बिल जाएंगे, ओननाइन भी चेक कर सकते हैं, कोपरटी है, इसमें आप्शन सा जाता है, इंजेक्शन सा जाते हैं, टैबलेट्स और भी काफी चारी हाती है, वो भी आप खा सकते हैं, बच मैं आपको यहां पर टैबलेट की सलह नहीं दूँगी, बहुत जीदा एमरजनसी में ही आप टैबलेट कहा सकते हैं, और लोग टाइम तक आपको टैबलेट स्जुए नहीं कहाते हैं, कुईकि इसके बहुत जादा तो आज मैं आपको इस वीडियो में कुछ घरिल नुसके बताने जा रही हूं जो कि मैं खुद भी लेती हूं, अपनाती हूं नुसकों को तो यहां पर जो मेरी सबसे पहली टिप है धरिल नुसकों में वो यह है कि जब भी आप अपने पार्टनेक साथ इंटीमेट होते हैं, आपके मैं में अगर ऐसा कुछ डाउट रह जाता है, तो आप उसके तुरंद बाद ही दो से तीन पीस आप अंजीर के खा सकते हैं, अंज tip number two मेरी यहां पर है, अगर आपको ऐसा कुछ बीड़ाउट होता है, या अगर आप बचना चाते हैं घरबदारन से, तो आप पपीते का सेवन कर सकते हैं, लगातार तीन से चार दिन तक आपने पपीते का सेवन करना है, हर रोज आपने पपीता खाना है, पपीते की मैं आ प्रेगनसी के टाइम पर भी डॉक्टर ने मुझे पपीता खाने के लिए मना किया था क्योंकि पपीते की तासीर बहुत गर्म होती है। टाज़े पानी के साथ आपने एक चमच हल्दी खानी है। उसी वक्त खानी है आपने अपने ही साथ से देख लेना है आपको जो भी सही लगता है आप वो कर सकते हैं। और tip number 5 में मैं आपको या बताना चाहूंगी, शायद आपको ये तरीका थोड़ा सा अजीब लगे, लेकिन मेरी डॉक्टर ने, गाइनलोजिस्ट जो मेरी डॉक्टर थी, तो उन्होंने मुझे ये एडवाइस किया था, कि जब भी आप अपने पार्टनर के साथ intimate होते हैं, उसके तुरत बाद ही आपने यूरीन पास करने के लिए जाना है, आप जब भी यूरीन पास करते हैं, तो आपने थोड़ा जोर लगाकर यूरीन को पास करना है, ताकि ऐसा कुछ भी अगर अंदर गया हो, आपको कुछ डाउट हो, तो वो यूरीन के थूँ फलश आउट ह हो जाए, साथ ही साथ चलिए बात कर लेते हैं, यहाँ पर उस गलती की, जो कि मैंने दो रहाई थी, जब मेरी शादी को कुछ ही वक्त हुआ था, तो उस वक्त में मुझे इन सक चीजों के बारे में अतनी नोलेज नहीं थी, तो मैंने टैबलेट ली थी, यानि कि एमजनसी पिल्स ली थी, तो मैंने एमजनसी पिल्स एक या दो बारी ली थी, तो उस वक्त मेरी हालक बहुत ज़़ादा खराब हो गया थी, और मेरे डॉuk्टर ने भी एड्वाइस की थी कि आपको बहुत ज़़़ास से एमजनसी पिल्स नहीं लीने हैं, क्योंकि आपको यूप को अपनाई क्योंकि ये भी काफी हद तक कारगर सीध होते हैं, काफी effective हैं ये भी क्योंकि मैंने खुद अपनाई हैं, उसके बाद से मैं ये जो emergency pills थी लेनी बंद कर दी थी, और कहते हैं ना कि जान है तो जान है, अपनी health आपके लिए सबसे ज़्यादा important है, तो इसलिए emergency pills को long time तक बिल्कुल मतले, ऐसी गलती बिल्कुल ना करें, और इससे काफी नुकसान भी होते हैं हमारी health को, और end में आपको यहाँ पर एक चीज और बताना चाहूंगी friends, कि आप कभी भी doctor की advice के बिना कोई भी emergency pills या injections वगरा अंदा लगवाएं, क्योंकि इससे आपको नुक्सा और अगर आप और भी amazing सी वीडियो तेकना चाहते हैं तो प्लीज मेरे चानल को subscribe जरूर कर लिजे, साथ में जब बटनाई से प्रेस कर दीजे, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अप्लोड करूँ तो उसका notification आपको सबसे पहले मिले, और आप से मेरी कोई भी new वीड वीडियो मिसना हूँ, और आप मुझे follow कर सकते हैं Facebook और Instagram पर, मैं मिलती हूँ, और भी amazing सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए, bye bye